हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं कैफ और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल मिशन 2। तो बच्चों, आज हम लोग इस वीडियो में क्लास 9th का साइंस का चैप्टर 8, जिस चैप्टर का नाम है गति, इस गति वाले चैप्टर का पूरा कंप्लीट करने वाले हैं हम लोग इस वीडियो में। बच्चों, इस गति वाले चैप्टर में जितने भी नोट्स होते हैं सारे नोट्स को हम लोग इस वीडियो में कवर करेंगे, ठीक है। और नोट्स कंप्लीट करने के बाद 25 ऐसा वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को करवाया जाएगा जो एग्जाम में बार-बार रिपीट किए जाते हैं, ठीक है, जो MCQ टाइप से होगा, ठीक है, यानी कि मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन, ठीक है। चलिए ज़्यादा लेट ना करते हुए हम लोग आगे बढ़ते हैं। और हाँ, अगर बच्चों इस चैनल पे नए हैं तो Subscribe ज़रूर कर लीजिएगा और बेल आइकन बटन को भी ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा। इससे क्या है कि मेरी नई वाले वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप लोग को मिलेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला आता है हमारा गति। ये गति होता क्या है? जब कोई वस्तु समय के साथ अपनी स्थिति में भी परिवर्तन करती है तो यह स्थिति परिवर्तन ही गति कहलाती है। सिंपल से बता रहा है कि कोई भी वस्तु समय के साथ अपनी स्थिति में परिवर्तन करती है, यानी कि मान लो कोई वस्तु है यहाँ पर, ठीक है, ये वस्तु है और ये क्या हुआ, वस्तु है, ये थोड़ा सा यहाँ पे आ गया कुछ देर के बाद, ठीक है, यानी कि ये वस्तु यहाँ पर हम कर दिए तो यहाँ तक का जो जाने में समय लगा, यानी कि समय के साथ, और साथ में क्या हुआ कि स्थिति में भी परिवर्तन हुआ, ये यहाँ पर था अब यहाँ पे चला गया, तो ये क्या हुआ कि कुछ समय भी लगा इसमें और अपना स्थिति में परिवर्तन हुआ, तो यही तो यही स्थिति तो परिवर्तन ही क्या कहलाता है, गति कहलाता है, ठीक है, क्लियर हो गया। जैसे कि हम लोग अगर अपने आसपास देखते हैं, हमारे आसपास के गतिशील वस्तुओं के बहुत से ऐसे उदाहरण हैं, जैसे उड़ते हुए पक्षी की गति, यानी कि अगर आप बाहर देखते हैं जो उड़ता हुआ पक्षी है, ठीक है, वो भी तो गति कर रहा है, वो भी तो समय के साथ अपने स्थिति में भी परिवर्तन हो रहा है, ठीक है, उड़ने में कोई तो कोई तो समय लग रहा होगा और साथ में क्या है कि उसका स्थिति में परिवर्तन है, यहाँ पे है अब यहाँ पे चला गया, ठीक है, समझ में आ रहा है ना। चलिए दूसरा आता है हमारा कार की गति। कार अगर आप देखते हैं कार को तो कार भी तो गति कर रहा है, उसमें भी अगर ये कार यहाँ है तो यहाँ तक जाने में कुछ ना कुछ समय लगा होगा और साथ में क्या है कि स्थिति भी परिवर्तन हो रहा है, तो इसी को तो कहेंगे। अगला है धमनियों एवं शिराओं में रक्त की गति, यानी कि आपके बॉडी में जो भी धमनी और शिरा है उसमें जो भी रक्त का गति हो रहा है वो भी तो गति कर रहा है, ठीक है। दौड़ते हुए बालक की गति, ये सब क्या है, हमारा गति का एक अच्छा उदाहरण है, ठीक है। आगे आते हैं हम लोग, अगला पॉइंट है मूल बिंदु। ये मूल बिंदु क्या होता है, ठीक है, मूल बिंदु, किसी वस्तु की स्थिति को बताने के लिए हमें एक निर्देश बिंदु की आवश्यकता होती है जिसे मूल बिंदु कहते हैं। सिंपल से बता रहा है कि कोई भी वस्तु का अगर हम स्थिति को बताते हैं कि वो वस्तु कहाँ पर है, ठीक है, उसी को हम लोग क्या कहते हैं, मूल बिंदु। अगर कोई वस्तु यहाँ पे रखा हुआ है तो उसका मूल बिंदु इस जगह पे हो जाएगा, ठीक है। चलो इसके बाद हम लोग आगे आते हैं, ये भौतिक अवस्था। क्या आ गया? भौतिक अवस्था। भौतिक अवस्था कितने प्रकार से हो सकते हैं? दो प्रकार से। सबसे पहला आता है विराम अवस्था, दूसरा आता है गतिज अवस्था, ठीक है। आइए अब हम लोग इस दोनों को अच्छे से डील करते हैं, अच्छे से समझते हैं। सबसे पहला आता है विराम अवस्था। ये विराम अवस्था क्या होता है? कोई वस्तु विराम अवस्था में तब कहलाएगी जब उसकी स्थिति में कोई किसी एक बिंदु के सापेक्ष सापेक्ष कोई बदलाव ना हो रहा हो। यानी कि विराम अवस्था हम लोग वैसे वस्तु को कहेंगे जो एक जगह रुका हुआ है, यानी कि इसमें कोई भी स्थिति का परिवर्तन नहीं हो रहा है, यानी ये जहाँ पे है वहीं पे। अगर मान लो आप अपने घर में कोई मशीन बैठा देते तो क्या वो दौड़ते रहेगा कहीं पे? नहीं, वो तो एक ही जगह रहेगा ना, तो वो क्या हो जाएगा हमारा विरामावस्था, ठीक है। ये क्लियर हो रहा है। अगर आप कोई हाउस बना लेते हैं, कोई घर बना लेते हैं, तो वो क्या है आपका, अगर घर बना लिए तो वो भी क्या है, विरामावस्था में है, वो तो कहीं चेंजेस नहीं हो रहा है, उसका कोई स्थिति में परिवर्तन नहीं हो रहा है। तो ये समझ में आ गया विरामावस्था क्या है, ठीक है। मतलब कि कोई भी चीज़ रुका हुआ, वो गति ना कर रहा हो, उसको हम लोग विरामावस्था कहेंगे। चलिए इसके बाद आते हैं हम लोग दूसरा गतिज अवस्था। ये क्या होता है? यदि किसी वस्तु की स्थिति में लगातार बदलाव हो, ठीक है, किसी के एक बिंदु के सापेक्ष, ठीक है, तो यह वस्तु गतिज अवस्था में कहलाएगी, ठीक है। यानी कि कोई भी वस्तु यहाँ पे ले लो, ठीक है, और ये यहाँ पे चला गया, ठीक है, ये वस्तु यहाँ पे चला गया, ठीक है, तो इसको हम लोग क्या बोलेंगे कि ये गतिज अवस्था में कोई एक बिंदु के सापेक्ष, मान लो कि यहाँ पे कोई बिंदु है, ठीक है, और इसके सापेक्ष अगर देख रहे हैं इसको, तो क्या हुआ, इसमें कुछ ना कुछ परिवर्तन हुआ, तो इसको हम लोग क्या बोलेंगे, ये गतिज अवस्था कहलाएगा। क्लियर है, ठीक है। अब इसके बाद आते हैं हम लोग गतिज अवस्था के प्रारूप, ठीक है। गतिज अवस्था के क्या-क्या प्रारूप हो सकते हैं? विभिन्न तरह के पथ पर विभिन्न तरह के गतिज अवस्थाएं होती है, ठीक है। अब गतिज अवस्था के प्रारूप में अगर हम लोग देखते हैं तो विभिन्न तरह से पथ पर विभिन्न तरह की गतिज अवस्थाएं होती हैं। पथ मतलब होता है रास्ता। चलिए अब इसका हम लोग पहला देखते हैं सरल रेखीय गति। ये सरल रेखीय गति क्या होता है? जब कोई वस्तु एक सरल रेखा में गति करता है तो यह गति सरल रेखीय गति कहलाती है तथा एक वस्तु एक सीधी रेखा में गतिमान होती है, जैसे क्षैतिज सतह पर लुढ़कती हुई गेंद, ठीक है। सरल रेखीय गति का मतलब आप लोग डायरेक्ट सिंपल से समझिए, ठीक है।
कि अगर कोई वस्तु, अगर ये एक सीधा रेखा में हम लोग का गति करता है तो हम लोग क्या इसे बोलेंगे, सरल रेखीय गति। ठीक है, सिंपल सी बात है कि अगर हम एक गेंद ले लेते हैं, गेंद ले लेते हैं और गेंद को हम यहाँ से लुढ़का देते हैं इधर, तो ये क्या है कि सीधा जाएगा, ऐसा नहीं नहीं कि इधर जाएगा इधर जाएगा इधर जाएगा, ऐसा तो नहीं जाएगा। तो ये क्या है, सीधा जाएगा, तो इसी को हम लोग क्या बोलेंगे, सरल रेखीय गति। यानी कि एक रेखा पे, एक सरल रेखा पे ये गति करेगा तो हम लोग इसको क्या बोलेंगे, सरल रेखीय गति। जैसे कि अगर आप हम लोग देखते हैं एक हवाई जहाज़ जाता है तो वो एक सरल रेखीय में जाता है, ऐसा नहीं कि ऐसे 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 जा रहा है, है ना, तो वो क्या हो गया हमारा, सरल रेखीय गति कर रहा है। क्लियर हुआ। अब इसके बाद आते हैं वृत्ताकार एवं घूर्णन गति। ठीक है, ये क्या होता है, जब कोई वस्तु वृत्ता मार्ग पर गति करता है तो उसे गति, उस गति का वृत्ताकार एवं घूर्णन गति कहते हैं, जैसे सूर्य के चारों ओर पृथ्वी की गति। यानी कि अगर मान लेते हैं हम लोग कोई वस्तु है और ये क्या कर रहा है, वृत्ताकार घूम रहा है, वृत्ताकार घूम रहा है, ऐसे गोल गोल घूम रहा है, ये वस्तु बार बार घूम रहा है इधर उधर, ठीक है, गोल गोल घूम रहा है, तो इसको हम लोग क्या बोलेंगे, वृत्ताकार गति कर रहा है ये, यानी कि ये सरल रेखीय नहीं कर रहा है, ये क्या कर रहा है, वृत्ताकार कर रहा है। ठीक है, जैसे अगर हम लोग मान लेते हैं, यहाँ पे आपका उदाहरण दिया हुआ है सूर्य के चारों ओर पृथ्वी की गति। आप लोग को पता है कि ये सूर्य बीच में है, ठीक है, पृथ्वी हो गया है ना, और मंगल ग्रह, जितने भी ग्रह हैं सारे इसके चारों साइड हैं। ठीक है, अगर मान लो ये पृथ्वी है तो पृथ्वी क्या करता है, ये इसके चारों साइड घूमता है, इसके चारों साइड घूमता है। ठीक है, इसके चारों साइड घूमता है, तो इस गति को हम लोग क्या बोलेंगे, घूर्णन गति या वृत्ताकार गति कहेंगे। ठीक है, आप लोग अगर एक चीज़ और देखते हैं, जो कोल्हू का बैल होता है, जब आप लोग का इक होता है, इक जो कतारी होता है, ठीक है, उसको अगर हम लोग जो निकालते हैं गुड़, ठीक है, तो उसके चारों साइड क्या होता है, बै-, बैल लोग को बांध दिया जाता है और वो गोल गोल चलता है, तो वो कौन सा गति कर रहा है हमारा, वो कर रहा है वृत्ताकार गति। क्लियर हो रहा है ना। चलो इसके बाद आते हैं हम लोग अगला, दोलन तथा कंपन गति। ये क्या होता है, दोलन तथा कंपन गति। यदि कोई पिंड आवर्त गति करते हुए एक निश्चित पथ पर किसी निश्चित बिंदु के सापेक्ष इधर-उधर गति करता है तो इस प्रकार की गति को दोलन गति या कंपन गति कहते हैं। ठीक है, यानी कि यहाँ पे कोई भी एक पिंड, कोई भी एक वस्तु एक निश्चित बिंदु के सापेक्ष, ठीक है, इसका एक हम उदाहरण से समझाते हैं आप लोग को। ठीक है, जैसे कि कोई भी एक वस्तु, ठीक है, एक निश्चित बिंदु के सापेक्ष इर्द गिर्द जब इधर उधर जाती है, ठीक है, इर्द गिर्द आपस में जब घूमती है तो इसको हम लोग क्या बोलेंगे, आवर्त गति कहेंगे। ठीक है, एक बार हम फिर से पढ़ते हैं, देखिए क्या लिखा हुआ है, यदि कोई पिंड आवर्त गति करते हुए एक निश्चित पथ पर किसी निश्चित बिंदु के सापेक्ष इधर उधर गति करता है तो इस प्रकार की गति को दोलन गति या कंपन गति कहते हैं। यानी कि आप लोग को जो हम एग्जाम्पल बताएं कि ये जो बिंदु है इसके इर्द गिर्द क्या हो रहा है, गति करता है, तो इसी को हम लोग क्या बोलेंगे, दोलन गति या कंपन गति कहेंगे। ठीक है, जैसे एक एग्जाम्पल इसका ले लेते हैं, झूले की गति। ठीक है, झूला की गति क्या होता है, जब झूला झूलता है, ठीक है, जब इस तरह से झूला होता है और यहाँ पे जब झूला जाता है तो कभी इधर कभी इधर, कभी पीछे कभी आगे, कभी पीछे कभी आगे, एक बिंदु के सापेक्ष कभी आगे जा रहा है कभी पीछे जा रहा है। तो इस तरह से गति को हम लोग क्या बोलेंगे, दोलन गति या कंपन गति। ठीक है, लोलक की गति भी हो जाता है हमारा, जैसे जो कि आपके लोग के घर में एक घड़ी होता है, ठीक है, और घड़ी में जो लटका हुआ रहता है दोलन, ठीक है, लोलक, वो लोलक क्या होता है, कभी ऐसे आता है कभी इधर, कभी इर्द गिर्द होते रहता है। ठीक है, इसको हम लोग क्या बोलेंगे, लोलक की गति, जैसे कि आप लोग को चित्र में प्रदर्शित किया गया है, आप लोग यहाँ से देख सकते हैं। ठीक है, यानी कि ओ आपका एक बिंदु है और यहाँ से ए, ए बी तक जा रहा है, ओ बी, फिर, फिर बी वाला ओ के पास आ रहा है, फिर ओ ए के पास, फिर ओ ए, इस तरह से हमारा इर्द गिर्द होते रहता है। इस तरह की गति को हम लोग क्या कहेंगे, लोलक की गति, कंपन गति, दोलन गति। ठीक है, चलो इसके बाद हम लोग आते हैं भौतिक राशियाँ क्या होती है। ठीक है, इसको हम लोग समझते हैं। ऐसी राशियाँ जिनको निरूपित या व्यक्त करने के लिए एक संख्या की आवश्यकता पड़ती है तथा उनको प्रत्यक्ष रूप से नापा या गणना की जा सके, उन्हें भौतिक राशियाँ कहते हैं। ठीक है, यानी कि कोई भी चीज़ को, कोई भी चीज़ को हम लोग परिणाम में या उसका दिशा में व्यक्त करने को, ठीक है, संख्या या आवश्यकता पड़ती है तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे, भौतिक राशियाँ। ठीक है, चलो इसके बाद हम लोग भौतिक राशियाँ का विभाजन करते हैं। तो भौतिक भौतिक राशियाँ को हम लोग दो तरह से विभाजित कर सकते हैं, दो वर्गों में बांट सकते हैं। तो सबसे पहला होता है सदिश राशि, दूसरा होता है अदिश राशि। ठीक है, Vector Quantity और Scalar Quantity. चलो इसको हम लोग अब देखते हैं ये सदिश राशि क्या है और अदिश राशि क्या है। ठीक है, सदिश राशि वह भौतिक राशि जिसके परिमाण एवं दिशा दोनों होते हैं उसे सदिश राशि कहते हैं। उदाहरण के लिए वेग, बल, संवेग, विस्थापन, त्वरण इत्यादि। ठीक है, यानी कि वैसी भौतिक राशियां जिसका क्या हो, परिमाण भी हो और दिशा भी हो, उसको हम लोग क्या बोलेंगे, सदिश राशि। जैसे कि आप लोग का एग्जाम्पल यहाँ पे वेग, बल, संवेग, विस्थापन, इस तरह से, यानी कि उसका कोई ना कोई परिमाण। जैसे कि हम लोग अगर ऐसे ले लेते हैं कि टू किलोमीटर, दो किलोमीटर पश्चिम, ऐसा बोल सकते हैं या नहीं बोल सकते हैं, दो किलोमीटर पश्चिम। तो यहाँ पे क्या हुआ, परिमाण भी हो गया और साथ में क्या हो गया, यहाँ पे दिशा भी हो गया, जिसमें दोनों हो उसी को हम लोग क्या बोलेंगे, सदिश राशि। हम लोग अभी वेग और बल और संवेग के बारे में हम लोग नीचे पढ़ेंगे, ठीक है, अभी आप लोग बस इतना समझिए। उसके बाद हम लोग आते हैं अदिश राशि क्या होता है, ठीक है, वह भौतिक राशि जिसके केवल परिमाण होता है, दिशा नहीं होता है, उसे क्या कहते हैं, अदिश राशि कहलाती है। उदाहरण भार, समय, क्षेत्रफल, आयतन, चाल, दूरी, ताप, घनत्व आदि, ऐसे बहुत सारे हैं, ठीक है। तो अदिश राशि में क्या हुआ कि वहाँ पे परिमाण तो होता है लेकिन उसका क्या हो, दिशा नहीं हो, ठीक है, उसी को हम लोग क्या बोलेंगे, अदिश राशि। जैसे भार, जैसे हम लिख दिए दो के जी, ठीक है। अब बताओ दो के जी ऐसा तो नहीं लिखेंगे दो के जी पश्चिम, ऐसा लिखेंगे क्या, दो के जी पूरब, ऐसा लिखेंगे क्या, ये तो गलत हो जाएगा ना। यहाँ पे परिमाण तो है लेकिन दिशा नहीं होना चाहिए, तो इसको हम लोग क्या बोलेंगे, अदिश राशि, ठीक है। दूसरा उदाहरण क्या दिया हुआ है, समय। तो ऐसा नहीं ना बोलेंगे कि पाँच तीन मिनट, ठीक है, तीन मिनट पूरब, तीन मिनट पश्चिम, ऐसा तो नहीं कहेंगे, सिर्फ बोलेंगे तीन मिनट। तो यहाँ पे क्या परिमाण तो है लेकिन दिशा नहीं है। इस तरह से और भी एग्जाम्पल है यहाँ पे, ठीक है। चाल हो गया, दूरी हो गया, ताप हो गया, घनत्व, ठीक है, ये क्लियर हो गया अदिश राशि। अब आते हैं हम लोग कि दूरी क्या होता है, डिस्टेंस, ठीक है। किसी वस्तु द्वारा किसी समय अंतराल में तय की गई मार्ग की लंबाई को उस वस्तु द्वारा चली गई दूरी कहते हैं, ठीक है। यानी कि कोई भी वस्तु एक मान लो कि ए मान लो, ठीक है, एक ए हो गया, ये क्या हुआ कि ए यहाँ से यहाँ तक चला गया, ठीक है, एक रास्ता मान लेते हैं यहाँ से, और ये ए कहाँ चला गया, यहाँ पर पहुँच गया, ठीक है। तो इसके द्वारा जो भी चली गई दूरी है, ये जहाँ तक गया है वो कितना गया है, एक किलोमीटर, दो किलोमीटर, तीन किलोमीटर, कितना गया है, इसके द्वारा चली गई दूरी को ही, इसके मार्ग की लंबाई को ही हम लोग क्या बोलेंगे, दूरी कहेंगे, ठीक है। अब हम लोग आते हैं विस्थापन। ये विस्थापन क्या होता है, दूरी और विस्थापन का जो होता है ना बच्चों, ये दोनों का संबंध भी बहुत होता है और अंतर भी होता है, दोनों का मतलब हम बहुत अच्छे से आप लोग को समझाने वाले हैं, ठीक है। देखो विस्थापन क्या होता है, किसी वस्तु के प्रारंभिक स्थिति तथा अंतिम स्थिति के बीच न्यूनतम दूरी को क्या कहते हैं, वस्तु का विस्थापन कहते हैं। यानी कि आप सिंपल से मान लो कि अगर यहाँ कोई इंसान है, ठीक है, और ये यहाँ से यहाँ तक आया, ठीक है, और फिर यहाँ से यहाँ तक गया, यानी कि एक प्लेस का नाम है ए और दूसरा प्लेस का नाम है बी और ये सी, यानी कि ये जो इंसान है ये ए से कहाँ आया, बी तक आया, और बी से कहाँ तक चला गया, सी तक। ये अब यहाँ से हम बोलेंगे कि ए से बी और बी से सी तक की दूरी को हम लोग क्या बोलेंगे, दूरी। लेकिन प्रारंभिक बिंदु इसका कहाँ था, स्टार्टिंग कहाँ से किया था, ए से किया था, और गया कहाँ तक, सी तक। तो यहाँ से यहाँ तक के जो न्यूनतम दूरी है ना बच्चों, इसी को हम लोग कहते हैं विस्थापन, ठीक है। यानी इसका प्रारंभिक बिंदु और अंतिम बिंदु की दूरी को हम लोग क्या बोलेंगे, न्यूनतम दूरी को क्या बोलेंगे, विस्थापन कहेंगे। और इसी में पूछ दिया कि दूरी क्या है, तो दूरी हो जाएगा यहाँ से यहाँ तक को जो गया, ठीक है, यानी कि ए से बी तक का जो गया और बी से सी तक का जो गया, ठीक है। मान लो कि ए से बी आप लोग का गया पाँच किलोमीटर और बी से सी किलोमीटर आप लोग का तीन किलोमीटर, तो दूरी कितना हो जाएगा यहाँ पर, दूरी हो जाएगा आप लोग का पाँच और तीन आठ हो जाएगा, ठीक है। और इसका अगर विस्थापन पूछे तो विस्थापन कितना हो जाएगा, यहाँ से यहाँ तक की दूरी, यानी कि अब अब इसको हम लोग स्क्वायर करके जब निकालेंगे तो मान लो कुछ भी आ जा सकता है, हो सकता है अंडर रूट सेवन आ जाए या सेवन आ जाए। तो इस तरह के हम लोग यहाँ से यहाँ तक का जो दूरी हुआ उसको हम लोग क्या बोलेंगे, विस्थापन कहेंगे, ठीक है। तो विस्थापन कितना हो जाएगा यहाँ पर, सेवन हो जाएगा, ठीक है। तो ये क्लियर हो गया। अब ये विस्थापन को निकालने का एक सूत्र होता है, इसको भी याद कर लो, जब हम क्वेश्चन बताएंगे तो वहाँ पे आप लोग को क्लियर हो जाएगा। तो इसका सूत्र होता है पाइथागोरस प्रमेय, ठीक है, जिसका सूत्र होता है ए सी स्क्वायर बराबर A B square plus B C square, ठीक है। यानी कि ये ए बी हो गया और ये बी सी हो गया और ये ए सी हो गया, ठीक है। तो ए सी का स्क्वायर बराबर ए बी का स्क्वायर प्लस बी सी का स्क्वायर, इसका फॉर्मूला होता है। याद कर लो, जब क्वेश्चन बनाएंगे तो उस समय आप लोग को ये चीज़ क्लियर हो जाएगा, ठीक है। आगे आते हैं हम लोग नोट में जो लिखा हुआ उसको ध्यान से देखिए। दूरी और विस्थापन को एस से निरूपित किया जाता है। किससे निरूपित किया जाता है? एस से। दूरी और विस्थापन को किससे निरूपित किया जाता है? एस से किया जाता है, ठीक है। चलो अब इसके बाद हम लोग दूरी और विस्थापन में कुछ अंतर को देख लेते हैं, ठीक है। इसका क्या-क्या अंतर होता है दूरी और विस्थापन में, चलो इसको देखते हैं सबसे पहले। अब आता है यहाँ पे दूरी, एक साइड हम दूरी लिख दिए, दूसरा साइड आप लोग का विस्थापन है, ठीक है। तो देखिए दूरी क्या होता है, यह वस्तु द्वारा तय किए गए मार्ग की कुल लंबाई होती है, ठीक है। और विस्थापन में क्या है, यह वस्तु की प्रारंभिक स्थिति तथा अंतिम स्थिति के बीच होती है, ठीक है, जो कि आप लोग को एग्जाम्पल के द्वारा आप लोग को समझा दिए थे। यानी कि दूरी में क्या बताए थे कि यहाँ से यहाँ तक का जो गया, यहाँ से यहाँ तक आया और यहाँ से यहाँ तक गया, जो दूरी हुआ वो हमारा दूरी हो जाएगा, ठीक है। और विस्थापन क्या हो जाएगा, जो प्रारंभिक बिंदु है, मान लो यहाँ से यहाँ तक गया, तो जो प्रारंभिक बिंदु है और जो अंतिम बिंदु है उसके बीच की दूरी को हम लोग क्या बोलेंगे, विस्थापन कहेंगे, ठीक है। वही चीज़ यहाँ पे बता रहा है। इसके बाद आता है हमारा दूसरा नंबर, यह अदिश राशि है। दूरी क्या है, अदिश राशि। क्यों? क्योंकि उसमें दिशा को डिनोट नहीं किया जाता है, ठीक है। और विस्थापन क्या है, यह सदिश राशि है। क्यों? क्योंकि इसमें दिशा होता है। क्यों? क्योंकि देखो विस्थापन का मतलब डायरेक्ट आप समझ सकते हैं, यहाँ पे जो आप लोग का एरोप्लेन, जहाज वगैरह जो चलता है ना, वो विस्थापन दूरी तय करता है। क्यों? क्योंकि कि वो न्यूनतम दूरी जाता है, वो कोना कोनीय चलता है, ठीक है, यानी न्यूनतम दूरी। लेकिन जो रास्ता होता है, जो मार्ग होता है, जो मोटर बाइक चलता है, वो क्या करता है, दूरी मापता है। क्यों दूरी ज्ञात करता है? क्योंकि उसका तो रोड जो है टेढ़ा टेढ़ा होता है, तो वो पूरा घूम के जाएगा ना। लेकिन यहाँ पे क्या है, विस्थापन जो हवाई जहाज है वो तो सीधा जाएगा, ठीक है, वो विस्थापन दूरी तय करेगा। और ये जो, जो मोटर कार होगा वो किस क्या दूरी तय करेगा, वो पूरा दूरी तय करेगा। क्लियर हुआ? तो इसलिए ये होता है अदिश राशि और ये सदिश राशि। आगे आते हैं तीसरा नंबर, दूरी सदैव धनात्मक होती है।
हाँ, यहाँ पे धनात्मक इसलिए होता है, देखो दूरी जो होगा आप लोग का हमेशा प्लस में होगा। क्यों प्लस में होगा? वो एक होगा, दो होगा, तीन होगा, चार होगा, वो हमेशा बढ़ेगा। ऐसा नहीं कि माइनस दो होगा। कभी दूरी कभी बोले हैं कि वहाँ पाँच किलोमीटर माइनस में, ऐसा कुछ बोले हैं क्या आप लोग? नहीं, ऐसा कहीं नहीं। हमेशा होता है दो किलोमीटर, तीन किलोमीटर, एक किलोमीटर, एक मीटर, दो मीटर, कुछ ना कुछ दूरी आप लोग उसको बोलेंगे, लेकिन प्लस पॉइंट में ही बोलेंगे। लेकिन विस्थापन क्या होता है बच्चों, ये ऋणात्मक भी होता है एवं शून्य भी हो सकता है। अब देखो शून्य कैसे हो सकता है हम बताते हैं। जैसे कि मान लो कि यहाँ से स्टार्ट किया कोई, ठीक है, दौड़ने के लिए, और ये चक्कर लगा रहा है, चक्कर लगा, अगर यहाँ तक रुक गया तो ये यहाँ से यहाँ विस्थापन हो जाएगा, ठीक है। लेकिन ये पूरा गया, ये यहाँ से स्टार्ट किया था और यहाँ पर जाकर रुक गया, जहाँ से स्टार्ट किया वहीं पे जाकर रुक गया, तो उसका विस्थापन क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, याद रखना, ठीक है। क्योंकि उसका प्रारंभिक बिंदु और अंतिम बिंदु तो सेम मैच कर गया, ठीक है, प्रारंभिक बिंदु भी यहाँ पे हो गया और अंतिम बिंदु भी मैच कर गया, तो इसको हम लोग क्या बोलेंगे, इसका विस्थापन कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, ठीक है। चलो इसके बाद इसका चौथा पॉइंट को हम लोग समझते हैं। यह विस्थापन से बड़ा या बराबर होती है, ठीक है, ये दूरी जो होता है विस्थापन से बड़ा होता है या बराबर हो सकता है, ठीक है, और यह दूरी से छोटा अथवा बराबर होता है। चलो इसके बाद फाइव नंबर, यह मार्ग की लंबाई पर निर्भर करता है कि इसकी मार्ग की लंबाई कितनी है। यह मार्ग की लंबाई पर निर्भर नहीं करता है। क्यों? क्योंकि वो तो फिर जाकर मार्ग की लंबाई कितनों टेढ़ा रहे, लेकिन उसको तो हम लोग क्या करना है, सिंपल सी बात है कि उसको न्यूनतम दूरी तय करना है, तो वो विस्थापन हो गया, ठीक है। आइए अब हम लोग आते हैं अगला में, एक समान गति क्या होता है, ठीक है, और असमान गति क्या होता है, दोनों को अंतर समझते हैं। क्या लिखा हुआ है, यदि कोई वस्तु बराबर दूरी बराबर समय में पूरा करे तो वह एक समान गति में विचरण कर रहा होता है। यानी कि कोई भी वस्तु बराबर दूरी, यानी कि पाँच किलोमीटर वो पाँच घंटा में तय कर रहा है, तो ऐसे में क्या होता है हमारा एक समान गति। यानी कि सिंपल से समझो कि अगर ये ए जगह है, ठीक है, मान लो आगरा है और ये बी है यानी बिहार है, ठीक है, अब ये आगरा से बिहार आ रहा है और एक समान चाल से चल रहा है, तो हम लोग क्या बोलेंगे, इस ये क्या हो रहा है, एक समान गति कर रहा है, यानी कि एक समान गति कर रहा है। असमान गति में ये हो सकता है कि यहाँ से यहाँ तक गया पाँच किलोमीटर स्पीड में, यहाँ से यहाँ तक गया तीन किलोमीटर स्पीड में, यहाँ से यहाँ तक गया दो किलोमीटर के प्रति घंटा के स्पीड से, तो यहाँ पे क्या हो गया कि ये असमान हो रहा है। लेकिन समान में क्या है कि वो पाँच किलोमीटर प्रति घंटा जा रहा है तो पूरा पाँच किलोमीटर ही प्रति घंटा जाएगा, तो वो हमारा हो जाएगा समान गति, ठीक है। असमान गति एक बार पढ़ दे रहे हैं। असमान गति यदि कोई अलग अलग दूरी अलग अलग समय में पूरी करे तो वह असमान गति विचरण कर रही होती है। क्लियर हो गया, समझा दिए। अब आते हैं हम लोग, असमान गति के दो प्रारूप हो सकते हैं। देखिए क्या क्या हो सकते हैं। सबसे पहला होता है त्वरण, दूसरा होता है मंदन गति।
तो ये त्वरण गति क्या होता है? यदि वस्तु की गति समय के साथ लगातार बढ़ती रहे तब वह त्वरण गति कहलाएगी। सिंपल सी बात समझो बच्चों कि एक सेकेंड में, ठीक है, एक सेकेंड में उसमें जो भी इंक्रीजमेंट होता है, ठीक है, जो भी वो इंक्रीज करता है उसको हम लोग बोलते हैं त्वरण गति। यानी कि वो समय के साथ लगातार बढ़ती रहती है तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे, त्वरण गति कहेंगे। ठीक है, आप लोग जब बाइक चलाते होंगे तो उस समय आप लोग एक्सेलरेट एक्सलेटर लेते होंगे। ठीक है, तो उस समय क्या है कि आप अगर यहाँ से यहाँ तक की गए, यहाँ से यहाँ तक का दूरी गए, तो मान लो कि वो दो की स्पीड गए, ठीक है, और फिर यहाँ से यहाँ फिर गए, मतलब दस की स्पीड बोल दो, है ना, फिर यहाँ से यहाँ गए फिर बीस, फिर यहाँ से यहाँ गए तीस, यानी कि ये अंतर जो है समान होते रहेगा, तो इसी को हम लोग बोलते हैं त्वरण गति। अब मंदन गति क्या होता है? यदि वस्तु की गति समय के साथ लगातार घटती रहे तब मंदन गति कहलाएगी। ठीक है, यानी कि जब आप ब्रेक लेते हैं, ठीक है, आप ब्रेक लेते हैं तो वो क्या होता है, समय के साथ धीरे धीरे क्या होने लगता है, घटने लगता है, और वो घटने की स्थिति को हम लोग क्या बोलते हैं, मंदन गति कहते हैं। क्लियर हो गया। अब आते हैं हम लोग चाल, ये क्या होता है चाल। गति के दर का मापन चाल कहलाता है। ठीक है, यानी कि आप जो गति तय कर रहे हैं वो कितना की स्पीड से तय कर रहे हैं उसी को हम लोग क्या बोलेंगे, चाल कहेंगे। यानी कि गति का दर का मापन को ही क्या बोलेंगे, चाल कहेंगे। वस्तु की चाल का उसके द्वारा चली गई दूरी को समय से भाग देकर प्राप्त किया जा सकता है। ठीक है, यानी कि चाल बराबर क्या होता है, दूरी बटा समय। चाल बराबर क्या होता है, दूरी बटा समय। फॉर्मूला याद रखिएगा। ठीक है, चाल बराबर दूरी बटा समय, जितना भी दूरी तय किया उसको अगर हम टाइम से डिवाइड कर देते तो वो हमारा क्या होता है, चाल होता है। ठीक है, अब ये चाल का विशेषता को हम लोग पढ़ लेते हैं। चाल एक अदिश राशि है, क्यों? क्योंकि उसका सिर्फ परिमाण होता है, दिशा नहीं होता है। जिसका केवल मापन होता है, दिशा रहित होती है। क्लियर बता दिए। चाल वह चाल का मात्रक मीटर प्रति सेकंड होता है। ठीक है, मीटर प्रति सेकंड होता है या फिर किलोमीटर प्रति घंटा होता है। अगर किलोमीटर में देखें तो किलोमीटर प्रति घंटा और मीटर पर सेकंड में देखें तो मीटर पर सेकंड। ठीक है, यदि कोई वस्तु समान गति से विचरण कर रहा है तो वह समान चाल द्वारा अपनी दूरी तय करेगा। यानी कि कोई वस्तु अगर समान गति से चल रहा है तो उसका समान चाल द्वारा ही अपना दूरी क्या करेगा, तय करेगा। ठीक है, यदि असमान गति हो तो वस्तु की चाल का समान ना रहकर बदलती रहती है। ठीक है, यानी कि अगर वो आसमान गति से चल रहा है, कभी स्पीड चल रहा है, कभी और स्पीड चल रहा है, कभी धीरे चल रहा है, तो ऐसी स्थिति में क्या उसका समान भी क्या होता है, मतलब उसका चाल में भी क्या होता है, परिवर्तन होता है। ठीक है, बदलते रहता है हमेशा। ठीक है, आगे आते हैं हम लोग।
इस स्थिति में, इस स्थिति में किसी वस्तु की उसके पथ पर औसत चाल निकाली जाती है। यानी कि जब असमान रहे, समान चाल रहे तो उसका औसत चाल तो सेम रहेगा, ठीक है। अगर पाँच की स्पीड पाँच किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से चल रहा है तो पाँच किलोमीटर प्रति घंटा होगा, ठीक है। लेकिन अगर उसका समान चाल ना रहे, कभी स्पीड चल रहे, कभी कम चल रहे, कभी ज़्यादा चल रहे, इस तरह से, तो उसमें क्या होता है, उसकी वस्तु की पथ पर औसत चाल निकाला जाता है। क्या निकाला जाता है? एवरेज, एवरेज कितना की स्पीड में लगभग, जिसको बोलते हैं लमसम, लमसम कितने स्पीड के चल रहा है, ठीक है। तो इसी को हम लोग बोलेंगे, इसी समय हम लोग औसत चाल निकाला जाता है, ठीक है। जब वो कभी धीरे कर रहा है, कभी स्पीड कर रहा है, ऐसे चाल को हम लोग औसत चाल निकालते हैं। चलिए इसके बाद हम लोग देखते हैं औसत चाल कैसे निकाला जाता है। वस्तु के औसत चाल कुल तय की गई दूरी और कुल लिए गए समय का अनुपात को कहते हैं। औसत चाल निकालने का मतलब कि कुल दूरी, मान लो कि अगर आप यहाँ से एक उदाहरण के तौर पे समझते हैं, चलो यहाँ ए है, ये बी है, ठीक है। ए और बी के जगह जाने में अगर यहाँ से यहाँ पाँच की स्पीड, पाँच किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड, फिर यहाँ से यहाँ वो जब गया तो वहाँ छः किलोमीटर प्रति स्पीड, फिर यहाँ से यहाँ जब गया तो सात किलोमीटर के प्रति की स्पीड, ठीक है। और जब टोटल समय जो लगा वह एक घंटा लग गया, कितना लगा? वन घंटा। तो यहाँ पे जितना भी कुल दूरी कितना हुआ, छः पाँच ग्यारह, ग्यारह और सात कितना हो गया अठारह, अठारह बट्टा कितना हो जाएगा, समय कितना लगा, एक घंटा लगा, तो एक से इसको डिवाइड कर देंगे। इस तरह से हमारा होता है, ठीक है, औसत चाल निकलता है। अब आते हैं हम लोग आगे, चाल के प्रकार। चाल के प्रकार देखिए दो तरह से होता है, एक समान चाल और असमान चाल, ठीक है। एक समान गति और असमान गति सेम उसी प्रकार ये भी है। जब कोई वस्तु समान समय अंतराल में समान दूरी तय करती है तो उसे समान चाल कहते हैं, ठीक है। और जब कोई वस्तु समान समय में अंतराल में असमान दूरी तय करती है तो उसे असमान चाल कहते हैं, ठीक है। चलो इसके बाद हम लोग आते हैं वेग। ये वेग क्या है, वेलोसिटी, ठीक है। किसी वस्तु के विस्थापन की दर को एक निश्चित दिशा में प्रति सेकंड वस्तु द्वारा तय की गई दूरी को वेग कहते हैं। यह एक सदिश राशि है, यानी कि किसी भी वस्तु के विस्थापन के दर को एक निश्चित दिशा में, देखो वेग में क्या है, दिशा भी जरूर होना चाहिए, ठीक है। निश्चित दिशा में प्रति सेकंड वस्तु द्वारा तय की गई दूरी को क्या कहते हैं, वेग कहते हैं। यह सदिश राशि है। इसका एसआई मात्रक क्या है, मीटर पर सेकंड, ठीक है, मीटर पर सेकंड है। वेग को v से निरूपित किया जाता है और वेग जो होता है ऋणात्मक भी हो सकता है, धनात्मक भी हो सकता है और शून्य भी हो सकता है, ठीक है, क्लियर हो गया। इसके बाद हम लोग आते हैं वेग और चाल में अंतर। वेग और चाल में क्या क्या अंतर है, ठीक है। वेग यह सदिश राशि है और चाल क्या है, अदिश राशि है। क्योंकि सदिश राशि इसलिए क्योंकि इसमें परिमाण भी होता है और साथ में क्या होता है, इसमें दिशा भी होता है, इसलिए वेग क्या है, सदिश राशि। और चाल में सिर्फ परिमाण होता है, दिशा नहीं होता है। चाल, औसत वेग शून्य हो सकता है, औसत वेग शून्य हो सकता है और जो चाल है, चलती वस्तु की चाल कभी शून्य नहीं हो सकती, ठीक है। यानी कि चलती वस्तु की चाल कभी शून्य हो ही नहीं सकती है, ठीक है। इसके बाद हम लोग आते हैं थर्ड नंबर, वेग ऋणात्मक धनात्मक हो सकता है, ऋणात्मक भी हो सकता है और धनात्मक भी हो सकता है, और यह हमेशा धनात्मक होता है। चाल कभी ऋणात्मक नहीं होता, ये हमेशा क्या होता है, धनात्मक होता है, ठीक है। अब आते हैं हम लोग कुछ सूत्र, सूत्र को अच्छा से समझ लीजिए। देखो चाल बराबर होता है दूरी बटा समय, जो आप लोग को ऊपर ही बता दिए हैं, ठीक है। चाल बराबर क्या होता है, दूरी बटा समय, और दूरी बराबर चाल इंटू समय, और समय बराबर दूरी बराबर बटा चाल, ठीक है। अगर एक फार्मूला याद है ना, तीनों याद हो जाएगा, ठीक है। जब एक फार्मूला याद है तीनों हो जाएगा। क्यों, देखो यह दूरी का देखो यहाँ पे चाल बराबर दूरी बटा समय आप लोग को याद है, ठीक है। चाल बराबर दूरी बटा समय, ठीक है, इतना याद है। अब हम लोग को अगर दूरी निकालना रहे तो ये इधर आके किस में हो जाएगा, मल्टीपल में हो जाएगा, तो दूरी बराबर क्या हो जाएगा, चाल इंटू समय। देखो दूसरा फार्मूला भी मैच कर गया। अगर मान लो कि समय को इधर ले आओ और चाल को इधर आओ, तो समय बराबर क्या होगा, दूरी बटा चाल हो जाएगा, ठीक है। तो तीसरा फार्मूला भी याद हो जाएगा, ठीक है। अब आते हैं हम लोग यहाँ पे जो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ये भी क्वेश्चन यहाँ से पूछा जाता है। किलोमीटर प्रति घंटा को मीटर पर सेकंड में बदलने के लिए पाँच बटा अट्ठारह से गुना करेंगे। देखो ये ट्रिक है, याद रखना हमेशा, ठीक है। देखो मान लो कि बहत्तर किलोमीटर प्रति घंटा है, ठीक है, ये है ना, बहत्तर किलोमीटर प्रति घंटा मान लो कुछ भी, ठीक है, बहत्तर किलोमीटर प्रति घंटा, और इसको हम लोग मीटर पर सेकंड में चेंज करना है। तो मीटर पर सेकंड में चेंज करने के लिए क्या करेंगे हम लोग, पाँच बटा अठारह से गुना कर देंगे। पाँच बटा अठारह से क्या कर देंगे, गुना कर देंगे। तो देखो अठारह चौके बहत्तर और पाँच चौके बीस, तो क्या हो जाएगा, बीस मीटर पर सेकंड इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। क्लियर हो रहा है, ठीक है। इसके बाद अब हम लोग देखते हैं ये किलोमीटर प्रति घंटा से मीटर पर सेकंड में हम लोग चेंज कर दिए, ठीक है। अब हम लोग देखते हैं कि मीटर पर सेकंड से किलोमीटर प्रति घंटा में कैसे चेंज करें, ठीक है। तो मान लो कि 20 मीटर पर सेकंड दिया हुआ आपके प्रश्न में और बोला कि इसको किलोमीटर प्रति घंटा में चेंज करो, तो किलोमीटर प्रति घंटा में चेंज करने के लिए क्या करेंगे, अट्ठारह बटा पाँच से गुना कर देंगे। देखो बड़ा से जब छोटा की तरफ आएंगे तो पाँच को ऊपर रखना और नीचे अठारह रखना, ठीक है। पाँच को ऊपर रखना और नीचे को अठारह रखना, ठीक है। जब बड़ा से छोटा की तरफ आएंगे, और छोटा से जब बड़ा की तरफ जाएंगे तो अठारह को बड़ा ऊपर रखना, क्योंकि अठारह से गुना होगा तब तो बड़ा होगा, है ना। अब यहाँ पे इसको काटो तो पाँच चौके बीस और अठारह चौके बहत्तर, ठीक है। तो बहत्तर किलोमीटर क्या हो जाएगा प्रति घंटा, इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो दोनों क्लियर हो गया होगा, ठीक है। जब बड़ा से छोटा की तरफ आएंगे तो पाँच ऊपर रखेंगे और छोटा से बड़ा की तरफ जाएंगे तो हम लोग बड़ा को ऊपर रखेंगे, यानी अठारह ऊपर रखेंगे, ठीक है। बस दो ही चीज़ याद रखना, पाँच बटा अठारह या अठारह बटा पाँच, ठीक है। आइए अब हम लोग इसका वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, पच्चीस ऐसे वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को हम लोग करेंगे जो कि एग्जाम के दृष्टि से काफ़ी महत्वपूर्ण है। एग्जाम को प्रीवियस ईयर से क्वेश्चन से हम लोग इस क्वेश्चन को निकाले हैं, ठीक है। तो पूरा अच्छे से ध्यान से देखिएगा। प्रत्येक क्वेश्चन में मैं पाँच या चार सेकंड दूंगा, ठीक है। आप लोग उसको देखिए कि आप लोग कितना कर पा रहे हैं इसमें, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन है कौन अदिश राशि है, ठीक है। तो आप लोग को बताना है बल, त्वरण, चाल, विस्थापन। तो कौन सी अदिश राशि इसमें आप लोग को बताना है। तो बच्चों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, चाल। चाल क्या है? अदिश राशि है, उसमें क्या होता है? दिशा नहीं होता है, बाकी सब में दिशा होता है। बल में भी दिशा होता है, त्वरण और विस्थापन में भी दिशा होता है, ठीक है। अब बल लगाते हैं तो कोई ना कोई दिशा में लगाते हैं, मान लो कि पश्चिम साइड लगाते हैं, कभी ऊपर लगाते हैं, कभी नीचे लगाते हैं, ठीक है। एक्सेलरेशन में भी हमारा त्वरण में भी सदिश होता है, विस्थापन में भी आप लोग का सदिश होता है, है ना। लेकिन चाल में क्या होता है? अदिश राशि होता है, ठीक है। इसके बाद हम लोग आते हैं दूसरा प्रश्न में। दूसरा प्रश्न दिया हुआ है निम्न में कौन सदिश राशि नहीं है। तो आप लोग को बताना है यहाँ पे कि कौन सा इसमें सदिश राशि नहीं है। वेग, बल, संवेग या दूरी। तो बच्चों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, क्या हो जाएगा? दूरी। निम्न में से कौन सा सदिश राशि है? दूरी सदिश राशि नहीं है। वेग में भी है, बल में भी है, संवेग में भी है, लेकिन दूरी में क्या है? सदिश राशि नहीं है, वो अदिश राशि है, क्योंकि उसमें क्या होता है? दिशा नहीं होता है, ठीक है। आइए अब हम लोग इसका थर्ड नंबर प्रश्न को देखते हैं। क्या लिखा हुआ है? दूरी का मूल मात्रक है। तो दूरी का मूल मात्रक क्या है बच्चों? यहाँ पे अगर हम लोग देखते हैं मीटर, न्यूटन या फिर सेकंड या मीटर पर सेकंड। तो बच्चों दूरी और विस्थापन का जब भी मात्रक पूछे तो वो होता है आप लोग का मीटर, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट हो जाएगा। आगे आते हैं हम लोग इसका फोर नंबर क्वेश्चन में, ठीक है। वेग का एसआई मात्रक क्या है? तो ऑप्शन यहाँ पे दिया हुआ मीटर पर सेकंड स्क्वायर, किलोमीटर प्रति घंटा, किलोमीटर प्रति घंटा पर सेकंड या फिर मीटर पर सेकंड। तो इसका आप लोग सही उत्तर बताओ जल्दी से। तो बच्चों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आप लोग का ऑप्शन नंबर डी, ठीक है, मीटर पर सेकेंड। क्लियर हो गया। इसके बाद हम लोग आते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव, ओडोमीटर क्या मापता है? तो चाल, दूरी, औसत चाल या समय। तो बच्चों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी ओडोमीटर जो मापता है आप लोग को दूरी मापता है जो आपके गाड़ी के सामने लगा होता है, ठीक है। चलो इसके बाद हम लोग आते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स में। वेग में परिवर्तन की दर है। वेग में परिवर्तन की दर क्या कहलाता है? चाल, वेग, त्वरण या विस्थापन।
तो बच्चों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी त्वरण। क्या हो जाएगा? त्वरण इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, वेग में परिवर्तन की दर क्या कहलाता है? त्वरण कहलाता है। ठीक है, इसके बाद सेवन नंबर सवाल देखिए यहाँ पे, त्वरण का एसआई मात्रक। देखो सी मात्रक लिखा हुआ है, यहाँ एसआई होगा। ठीक है, त्वरण का एसआई मात्रक क्या होगा? मीटर, मीटर पर सेकेंड, या फिर मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, या फिर यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी आप लोग का दिया हुआ है metre second, metre square second. ठीक है, तो त्वरण का एसआई मात्रक जो होगा बच्चों वो होगा option number C metre per second square. ठीक है, आइए अब हम लोग इसका एट नंबर सवाल को देखते हैं। लिखा हुआ है इकाई समय में वस्तु के द्वारा तय की गई दूरी है, तो चाल, वेग, विस्थापन या त्वरण। तो बच्चों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए चाल। क्या हो जाएगा? चाल। इकाई समय में वस्तु द्वारा तय की गई दूरी क्या कहलाता है? चाल कहलाता है। ठीक है, इसके बाद नाइन नंबर सवाल देखिए आप लोग, वेग कैसी राशि है? तो सदिश राशि, अदिश राशि या सदिश अदिश दोनों या इनमें से कोई नहीं। तो बच्चों जो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, वेग जो है आप लोग का सदिश राशि है। ठीक है, आगे आते हैं हम लोग टेन नंबर सवाल में, संवेग कैसी राशि है? सदिश या अदिश या फिर दोनों या फिर इनमें से कोई नहीं। तो बच्चों संवेग जो है आप लोग का, वेग और संवेग दोनों क्या है? सदिश राशि, तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट हो जाएगा। ठीक है, आगे आते हैं हम लोग एलेवन नंबर में, निम्न में से कौन सा समूह सदिश राशियों का समूह है? तो कार्य, ऊर्जा, चाल या फिर चाल त्वरण वेग या फिर वेग त्वरण बल या या ऊष्मा प्रकाश विद्युत। तो सदिश राशियों का जो समूह है बच्चों ये है ऑप्शन नंबर सी, वेग भी है, त्वरण भी है और बल भी है। ठीक है, अगर ए नंबर देखें तो कार्य है, ऊर्जा, लेकिन चाल नहीं है, चाल नहीं है, त्वरण वेग है, है ना। तो यहाँ पे जो ऑप्शन सी है जो उसमें सभी का सभी सदिश राशि है। ठीक है, उसके बाद हम लोग आते हैं ट्वेल्व नंबर सवाल में। यहाँ लिखा हुआ है स्वचालित वाहनों में एक यंत्र लगा होता है जो उनके द्वारा तय की गई दूरी को प्रदर्शित करता है। इस यंत्र को कहते हैं ओडोमीटर, स्पीडोमीटर, थर्मामीटर या इनमें से कोई नहीं। तो जो बच्चों आप लोग का वाहन जो होता है, ठीक, गाड़ी होता है, उसके यंत्र लगा होता है, उसके द्वारा तय की गई दूरी को हम लोग देखते हैं। तो किससे मापते हैं हम लोग? हम ऊपर भी बताए थे किससे मापते हैं, ओडोमीटर से। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट हो जाएगा।
आगे आते हैं हम लोग तेरह नंबर सवाल, सरल रेखीय गति का उदाहरण है। तो ए नंबर आप लोग का है सरल लोलक की गति, सड़क पर कार की गति, सूर्य के चारों ओर पृथ्वी की गति, इनमें से कोई नहीं। तो बच्चों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, सड़क पर कार की गति। सरल रेखीय गति है ये, है ना। सड़क पर जो कार की गति कर रहा है वो क्या है, सरल रेखीय, मतलब सीधा तय कर रहा है ना। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट हो जाएगा। अच्छा बी, ऑप्शन नंबर बी है ना, सड़क पर कार की गति। चलो इसके बाद हम लोग आते हैं फोर्टीन नंबर सवाल, निश्चित दिशा में वस्तु द्वारा तय की गई दूरी क्या कहलाता है? चाल, वेग, विस्थापन या त्वरण। तो बच्चों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा option number C, option number C इसका राइट हो जाएगा विस्थापन। निश्चित दिशा में तय की गई दूरी क्या कहलाता है, विस्थापन कहलाता है। चलिए इसके बाद हम लोग आते हैं फिफ्टीन नंबर सवाल, विस्थापन की दर है। तो इसका ऑप्शन है चाल, त्वरण, वेग या दूरी। तो इसका राइट आंसर है आप लोग का वेग, ठीक है। विस्थापन की दर को क्या कहते हैं, वेग कहते हैं, है ना। इसके बाद हम लोग सोलह नंबर सवाल देखते हैं, एक समान गति की अवस्था में त्वरण होता है, शून्य, धनात्मक, ऋणात्मक या इनमें से कोई नहीं। तो एक समान जब गति अवस्था में हो रहेगा तो त्वरण क्या होगा, शून्य होगा, ठीक है। यानी कि अगर ये जो स्पीड है वो समान रहेगा तो वो क्या हो जाएगा, शून्य हो जाएगा, ठीक है। उस अवस्था में त्वरण क्या हो जाएगा, शून्य हो जाएगा। लेकिन अगर जब समान गति ना हो, असमान गति हो, कभी स्पीड कर रहा है, कभी स्लो कर रहा है, एक्सेलेरेटर ले रहा है, कभी कम कर रहा है, तो इस तरह से त्वरण क्या होगा, घटते बढ़ते रहेगा, है ना। लेकिन जब समान गति से चलेगा तो उसका त्वरण क्या हो जाएगा, शून्य हो जाएगा। इसके बाद देखते हैं हम लोग सत्रह नंबर सवाल, ऋणात्मक त्वरण क्या कहलाता है? तो ऋणात्मक त्वरण आप लोग को पहले बता चुके, ऋणात्मक त्वरण क्या कहलाता है, मंदन कहलाता है। क्या कहलाता है, मंदन कहलाता है, ठीक है। चलो इसके बाद हम लोग आते हैं अठारह नंबर सवाल, निम्न में किन राशियों का एसआई मात्रक समान होता है? चाल और वेग, त्वरण और विस्थापन, बल एवं संवेग या इनमें से कोई नहीं। तो बच्चों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट हो जाएगा, चाल और वेग, ठीक है। चलो इसके बाद हम लोग आते हैं उन्नीस नंबर सवाल में, यदि कोई व्यक्ति 10 मीटर उत्तर की ओर और 20 मीटर पूरब की ओर जाता है तब उसका विस्थापन होता है, ठीक है। तो देखो 10 मीटर उत्तर की ओर, उत्तर उत्तर ऊपर होता है, है ना, तो ऊपर कर देते हैं हम लोग, और 10 मीटर चला गया और फिर उसके बाद 20 मीटर पूरब की ओर गया, ठीक है। तो उत्तर की ओर 10 मीटर, उसके बाद फिर पूरब की ओर 10 मीटर 20 मीटर गया, ठीक है। तो 10 मीटर इधर लिख लो और 20 मीटर यहाँ पे चला गया, ठीक है।
अब यहाँ पे क्या पूछ रहा है, विस्थापन। तो विस्थापन क्या बोले थे कि इसके न्यूनतम दूरी यानी कि प्रारंभिक बिंदु और साथ में अंतिम बिंदु के बीच की दूरी को हम लोग क्या बोलते हैं, हम लोग विस्थापन कहते हैं। तो इसका अब दूरी निकालना है। तो आपको फॉर्मूला पहले बता चुके थे, क्या बताए थे, कर्ण का स्क्वायर, ठीक है। अगर हम मान लेते हैं यहाँ पे ए मान लो, इसको बी मान लो और इसको सी मान लो, तो हम लोग को निकालना है ए सी की दूरी। तो लिखेंगे ए सी का स्क्वायर बराबर ए बी का स्क्वायर प्लस बी सी का स्क्वायर, ठीक है, ये बता चुके थे आप लोग को। तो ए सी का स्क्वायर हम लोग को निकालना है, तो लिखेंगे ए सी का स्क्वायर और ए बी, ए बी कितना दिया हुआ है देखो तो ए बी बीस दिया हुआ है, तो बीस का क्या करेंगे, स्क्वायर कर देंगे, प्लस और बी सी का स्क्वायर यानी कि दस का क्या करेंगे, स्क्वायर कर देंगे, है ना। तो अब यहाँ पे करेंगे ए सी का स्क्वायर यानी कि चार सौ प्लस दस दहें के सौ, है ना, और यहाँ पे ए सी का स्क्वायर, तो अब यहाँ पे जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, पाँच सौ हो जाएगा, है ना, ए सी का स्क्वायर। अब ये इधर आके किस में हो जाएगा, अंडर रूट में हो जाएगा, ठीक है, किस में हो जाएगा, पाँच सौ जो होगा आप लोग का अंडर रूट में हो जाएगा, तो यहाँ पे हम अंडर रूट में कर देंगे, अंडर रूट पाँच सौ। और जब अंडर रूट पाँच सौ का जब वैल्यू निकालेंगे आप लोग इसको, तो आप लोग का निकल जाएगा बाईस पॉइंट पाँच, कितना निकल जाएगा, बाईस पॉइंट पाँच मीटर। तो इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा बच्चों, इसका ऑप्शन नंबर ए राइट हो जाएगा, ठीक है। इसको नोट डाउन कर लो, एक दो बार बना लो, क्लियर हो जाएगा। चलो इसके बाद हम लोग आते हैं बीस नंबर सवाल। लिखा हुआ है, यदि एक व्यक्ति 6 मीटर पूरब की ओर तथा 8 मीटर उत्तर की ओर जाता है तो उसका विस्थापन होगा। देखो 6 मीटर पहले पूरब की ओर भेज लो, ठीक है, तो भेज लेते हैं पूरब की ओर। अच्छा थोड़ा सा हम इधर बना देते हैं ताकि आप लोग फिर यहाँ से क्वेश्चन बनाएंगे। तो पूरब की ओर 6 मीटर भेज दो पहले, फिर उत्तर मीटर, उत्तर की ओर 8 मीटर भेज दो, भेज दिए। अब यहाँ से अब क्या बोला, इसका विस्थापन, तो हम क्या बोले थे, जो न्यून इसका प्रारंभिक बिंदु, मतलब प्रारंभिक बिंदु ये हो गया और अंतिम बिंदु ये हो गया, तो दोनों की न्यूनतम दूरी को हम लोग निकालते हैं। तो इसका सूत्र आप लोग को बता चुके थे, ठीक है, जिसको मान लो यहाँ पे ये ए है, ये सी है और ये बी है, ठीक है। तो ए सी की दूरी निकालना है आप लोग को, तो ए सी का स्क्वायर बराबर ए बी का स्क्वायर प्लस बी सी का स्क्वायर। तो ए बी का, ए बी कितना है, ए बी यहाँ पे देखो तो ए बी आप लोग का आठ दिया हुआ है, तो आठ का स्क्वायर प्लस छः का स्क्वायर, और यहाँ ए सी का स्क्वायर दिया हुआ है, तो यहाँ लिखेंगे आठ आठ चौंसठ और प्लस छः छः छत्तीस, है ना। तो दोनों को जोड़ेंगे तो सौ हो जाएगा। और इधर क्या चल रहा था आप लोग को, ए सी का स्क्वायर, ए सी का स्क्वायर। अब ये ए सी इधर रहने तो स्क्वायर इधर जाके किस में हो जाएगा, अंडर रूट में हो जाएगा, है ना। अब सौ का जब वर्गमूल निकालेंगे तो कितना हो जाएगा, दस निकल जाएगा। तो इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। इतने ही आसान आसान सवाल क्वेश्चन पूछता है बच्चों, ठीक है। तो एक दो बार बना लेंगे तो आप लोग का क्लियर हो जाएगा। चलिए इसके बाद हम लोग आते हैं इक्कीस नंबर सवाल में।
पैंतीस किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चल रही कार बारह मिनट में कितनी दूरी तय करेगा? तो यहाँ पे आप लोग का क्या बोल रहा है, दूरी निकालने के लिए। तो दूरी का फॉर्मूला तो आप लोग को पता है, दूरी बराबर क्या होता है, चाल इंटू समय। क्या होता है, चाल इंटू समय, ठीक है। तो बताओ यहाँ पे चाल कितना का चल रहा है, तो 35 किलोमीटर प्रति घंटा के स्पीड से चल रहा है, ठीक है। तो ये घंटा है और यहाँ पे किस समय कितना दिया हुआ है, समय 12, और ये घंटा है और ये मिनट में है, तो मिनट को किसमें करेंगे हम लोग कन्वर्ट, घंटा में करेंगे, तो इसको 60 से डिवाइड कर देंगे। अब इसको काटते हैं सबसे पहले, तो बारह पच्चीस साठ है ना, और यहाँ सात पच्चीस पैंतीस। अब देखो ये बारह से बारह कैंसिल, तो क्या बचा यहाँ पे, सेवन बचा, ठीक है। तो ये हमारा क्या हो जाएगा, सेवन किलोमीटर इसका आंसर हो जाएगा, मतलब कि ऑप्शन नंबर ए इसका राइट हो जाएगा, ठीक है। चलो इसके बाद हम लोग आते हैं इसका अगला सवाल में, बाईस नंबर में, इनमें से कौन ऋणात्मक नहीं हो सकता है? तो कुल पथ की लंबाई, वेग, त्वरण, न इनमें से कोई नहीं। तो देखिए वेग त्वरण आप लोग को ऋणात्मक हो सकता है, लेकिन कुल पथ की लंबाई, कभी रास्ता की लंबाई, मतलब रास्ता की लंबाई कभी हम लोग माइनस में बोलते हैं कि माइनस दो किलोमीटर है वो, माइनस बीस किलोमीटर वहाँ से वहाँ तक की दूरी है, कभी माइनस में बोलते हैं क्या? उसकी जो लंबाई होगा ना, पथ की लंबाई हमेशा पॉजिटिव होगा, प्लस होगा, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट हो जाएगा। आगे आते हैं हम लोग, 18 किलोमीटर प्रति घंटा को मीटर पर सेकंड के तुल्य होता है। तो देखो हम लोग को 18 किलोमीटर प्रति घंटा किसमें चेंज करना है, मीटर पर सेकंड में। तो 18 किलोमीटर प्रति घंटा को मीटर पर सेकंड में चेंज करना है, तो हम लोग क्या करेंगे, देखो छो बड़ा से छोटा की तरफ आ रहे हैं, तो क्या करेंगे, छोटा को ऊपर रखेंगे और बड़ा को नीचे रखेंगे, ठीक है। बताए थे पाँच बट्टा अठारह को याद रखना, अठारह बट्टा पाँच को दो ठो, है ना। तो क्या करेंगे, बड़ा छोटा को ऊपर रखेंगे और नीचे को बड़ा रखेंगे, तो अठारह से अठारह कट जाएगा, तो क्या बचेगा हमारे पास, पाँच। तो ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा, डी इसका राइट हो जाएगा, ठीक है। पाँच मीटर पर सेकेंड इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलो इसके बाद हम लोग आते हैं नेक्स्ट में, छत्तीस, हाँ चौबीस नंबर सवाल देखो, छत्तीस किलोमीटर प्रति घंटा का वेग मीटर पर सेकंड का तुल्य होता है। तो छत्तीस किलोमीटर प्रति घंटा, यहाँ क्या बोल रहा है, छत्तीस किलोमीटर प्रति घंटा, हमको मीटर पर सेकंड में चेंज करना है। तो क्या करेंगे हम लोग, मीटर पर सेकंड में चेंज करने के लिए हमको तो बड़ा से छोटा की तरफ आना है, तो छोटा को ऊपर रखो और बड़ा को नीचे कर दो और काट दो, अठारह दूनी छत्तीस है ना, और पाँच दूनी कितना हो जाएगा, दस, तो दस मीटर पर सेकंड इसका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बी इसका राइट हो जाएगा। बाकी कौन सा ऑप्शन है हम तो देखे भी नहीं, पंद्रह और बीस, तो ऑप्शन नंबर बीस का राइट हो जाएगा, ठीक है। चलो इसके बाद हम लोग पच्चीस नंबर सवाल देखते हैं। दस मीटर पर सेकेंड का वेग किलोमीटर पर घंटा के तुल्य है, ठीक है। तो हम लोग को क्या बोल रहे हैं, दस मीटर पर सेकेंड को किसमें चेंज करना है, किलोमीटर, मतलब छोटा से बड़ा की तरफ आना, तो बड़ा को ऊपर रखो और छोटा को नीचे रख दो, तो पाँच दूनी दस और अठारह दूनी छत्तीस, तो छत्तीस किलोमीटर प्रति घंटा इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बी इसका राइट हो जाएगा, ठीक है।
ये था बच्चों हम लोग का 25 वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। उम्मीद है आप लोग को ये पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट भी क्लियर हो गया होगा और साथ में आप लोग का रिवीजन भी हो गया होगा ये क्वेश्चन को कंप्लीट की करके, है ना। तो मिलते हैं बच्चों हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। अगर आप चैनल पे नए हैं तो Subscribe ज़रूर कर लीजिएगा और बेल आइकन बटन को भी प्रेस कर दीजिएगा। और जो भी class 9 का तैयारी कर रहे हैं, ठीक है, एग्ज़ाम, ठीक है, एग्ज़ाम के लिए, तो उसको आप शेयर कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।